दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारे YouTube channel dear Shan health care में। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपको जुकाम है, गले में कांटे जैसे चुभन हो रही है और नाक बह रही है और टांसिल है, तो दोस्तों इसके लिए हम आपको ऐसी दवाओं के बारे में बताने वाले हैं जिनका यूज अगर आप करते हैं तो आपको बहुत जल्द से जल्द आराम मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और हर एक पॉइंट को अच्छी तरह से समझना है, तब आप इन दवाओं का यूज करते हैं तो आपको 100% बहुत जल्द से जल्द आराम मिल जाएगा। तो दोस्तों हम आपको सबसे पहले दवाओं के बारे में बताएंगे कि हमें कौन-कौन सी दवा को लेना है और उसके बाद इसको खाना कैसे है उसके बारे में बताएंगे, ठीक। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए, ठीक। तो चलिए दोस्तों हमें कौन-कौन सी दवा को लेना है उसके बारे में जान लेते हैं। तो ये देखिए सिप्रोबेट 500 सौ एम जी, ठीक, सिप्रोफ्लॉक्सासिन टैबलेट I P. तो दोस्तों हमें ये वाला टैबलेट ले लेना है, ठीक। और अगला टैबलेट है ये देखिए जीरोडाल एस पी, ठीक। तो जीरोडाल एस पी ले लेना है, ठीक। और ये सिटीजिन, ठीक, आपको सिटीजिन टैबलेट ले लेना है, ठीक, देख लीजिए। और ये बेनोसाइड फोर्ट, ठीक, बेनोसाइड फोर्ट टैबलेट ले लेना है, ठीक। तो दोस्तों आपको इतनी दवाओं को ले लेना है, ठीक। और इतनी दवा से आपको छः खुराक दवा ले लेना है इसमें से, ठीक। और इसको लेने के बाद दोस्तों आपको इसे दो टाइम खाना है, ठीक। तो आप सबसे पहले दोस्तों इसको छः खुराक दवा ले लेंगे, ठीक। अगर आप सुबह लेते हैं तो आपको सुबह शाम खाना है, ठीक। और जैसे आप दोपहर में लेते हैं तो आपको दोपहर में और शाम को खाना है। और जैसे आप शाम को लेते हैं तो आपको शाम और सुबह खाना है, ठीक। मतलब आपको इन दवा को केवल दिन में दो टाइम खाना है। और ध्यान देना दोस्तों, अगर आप जब दवा खा रहे होते हैं तो आपको पानी गर्म ही लेना है, ठीक। मतलब आप पानी गर्म कर लेंगे और जब कुनकुना हो जाए तब उसी पानी से आपको दवा को खाना है, ठीक। और एक गिलास पानी में आधा चम्मच नमक डालकर आप उसको गर्म कर लीजिएगा और जब खूब गर्म हो जाए बढ़िया से तो उसे उतार लेना है। और जब कुनकुना हो जाए तो उसी पानी से आपको गलारा करना है, ठीक। तो ये चीज़ दोस्तों आपको दिन में तीन या चार बार ज़रूर से ज़रूर करना है, इससे आपको बहुत बढ़िया फ़ायदा होगा। और दोस्तों आपको मसालेदार चीज़ें कुछ भी नहीं खानी है, ठीक। तो दोस्तों अगर आपको इसके बारे में अच्छी तरह से समझना है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि आपको वीडियो को अच्छी तरह से और दवाओं के बारे में बढ़िया से समझ लेना है, उसके बाद आपको इन दवा का यूज करना है, ठीक। और इसके बारे में और अच्छी तरह से जानना है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक।